हम लोग यूपी में फिर बहुमत से सरकार बनाएं चाहिए तमाम दावा कर रहा है सपा की दावा तो इसे हर चुनाओं में लोग करते हैं हमारे वे रोधी लेकिन जीकते हैं कोई विलम नहीं है सिर्फ मैं आप सब लोगों करूंगा कि सब लोग मिल जुन करके बिहार के मानिये मुख्यमंत्री को कहें कि बीटा बनता रहे बनता रहे कोई दिक्कत नहीं है भारत की सरकार चप्रा में सोनपूर में 15,000 फीट की लंबाई का हवायदा बनाने की प्यार है यूक्रेन के खार्कियू से अपने घर लोटी पूजा से मिलने अपने लाओ लस्कर के साथ बिहार सकार के वो दोग मंत्री सानवाजुसेन और सारन के सांसद रजीव परतापूर्डी एक साथ उनके प्रवनात नगर इस्तित आवास पहुँचे हलाके इस संक्षित दोड़े में के और अपचारिक्ता ही निभाई गई लेकिन दोनों ही नेता इस से अपचारिक्ता निभाने के लिए दो से पांस मिनट तक उनके घर पर रुखे और हाल चल जाना और सीधे वहाँ से वापस निकल गए वही सानसाद राजीव परताप रुड़ी और बिहार सरकार के मंत्री सानवाज उसेर पूजा के घर पहुच कर पूजा से और उनकी मा से बात किया और कहा कि आप लोगों के साथ पूजा के घर लोटने की हमको भी काफी खुसी है वही ब्यार सरकार के मंत्री सानवाज उसन से जब यह पूछा गया कि यूपी चुनाव में किसकी सरकार बन रही है तो उन्होंने कहा कि यह किनन भाजपा की ही और योगी ही मुख मंत्री होंगे यही बात सांसर दराजी उपरताब रुठी ने भी कही वही सरन के धर्ती पर बनने वाले सबसे बड़े हावाई अड़ा के बारे में रुठी ने कहा कि हम इसके लिए लगतार पड़्यास कर रहे हैं और आप भी पड़्यास करिए जब यह पुछा गया कि आप यार सरकार के साथ है तो अभी तक NOC क्यों नहीं मिली दोनों ने कहा कि बहुत जल्द NOC भी मिल जाएगी और एयरपोट बनाने का आदेश भी मिल जाएगा वही रजीव परतापूडी ने कहा कि और सरकार बेटा एयरपोट को डिवलप करे लेकिन इसके साथ ही सोनपूर में भी एक बड़ा हवाई एयरपोट बनाए क्योंकि सोनपूर में ग्रीन बिल्ट है में यहाँ भोट बरना है और इसमें सरकार को कोई मुआजा नहीं देना परेगा सर्म क्या कहेंगे लिए खारकीव में तो बहुत इस्तिती खराब थी पहले दिन ही मोदी जी की सरकार ने मिशन गंगा शुरू किया और उसमें बहुत बच्चों को निकाला बच्चों ने बड़ी हिम्मत किये बुजा ने भी जहां पर खारकीव में तो बहुत ज्याद बंबारी हो रही थी उसमें निकल कर आई है तो एक दम नहीं जीवन है हम दोग मिलने आये हैं परिवार को अजन के तो रही है कर दो नहीं के अबस पर को व्यांति है तो आप सब लोगों यह उसका होंगा इस बेठा बंदा रहे बंदा रहे कोई दिक्यात नहीं है मारत की सरकार शप्रा में सोग्फूल में 15,000 फीट की लंबाई का हवाई अद्दा बनाने के तयार हैं हम सब मिल करके आज़ें करें सहमती देगाए अभी तक सहमती नहीं मिली है साथ अखिर क्या बात है कि रूड़ी जाब करतावर मेता निकिस जी आप सब तयोगी रहे हैं आप सब लो मदब कीजिए एक बार बात करते हैं चल करते कि ये काम हो जाए और विहार का अगे हजार वर्ष के लिए सौवर्ष के लिए अच्छा है चलिए मिल्यों के लगते हैं इस बड़े हमाइए तक लिए और सुवर्ष किना पर पत्ना तक लिए और विहार के आप लिए निवार